नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine news. मैं हूं आपके साथ मेघा। चलिए करते हैं शो की शुरुआत और सायरा बानो पर करते हैं बात। अपने जमाने की दिग्गज अदाकारा सायरा बानो आज की तारीख में किसी पहचान की मोहताज नहीं है। वक्त कितनी तेजी से बदलता है। करीब दो महीने पहले जब जब दिवंगत अभिनेता दिलीप साहब का नाम लिया जाता था, सायरा बानो का नाम खुद ब खुद जुबां पर आ जाता था। लेकिन आज जब दिलीप साहब इस दुनिया में नहीं है, सायरा बानो खुद अस्पताल में भर्ती हैं। कल तक जो सायरा बानो अपने चाहने वालों को सोशल मीडिया के जरिए बताती थी कि मेरे शौहर बिल्कुल सही हैं, आज उनकी सेहत की खबर देने वाला कोई दूसरा मौजूद है, क्योंकि सायरा खुद हिंदुजा अस्पताल के आई सी यू में भर्ती हैं। सायरा बानो के हेल्थ अपडेट के साथ मैं आपकी होस्ट मेघा एक बार फिर से हाजिर हूं। सायरा बानो का इलाज कर रहे डॉक्टर्स और उनकी टीम का एक्सक्लूसिव बयान सामने आ गया है। आपको बता दें, अब तक सायरा बानो को आई सी यू से नॉर्मल वार्ड में शिफ्ट नहीं किया गया है। वो अभी भी हॉस्पिटल में हैं, आई सी यू में हैं और उन्हें एक दो नहीं बल्कि तीन चार तरह की दिक्कतें हो गई हैं, जिसमें डायबिटीज भी शामिल है, ब्लड प्रेशर शामिल है, सांस लेने में उन्हें लगातार तकलीफ हो रही है। अब डॉक्टर्स की टीम का इस बारे में क्या कहना है, जो रिपोर्ट्स सामने आई हैं वो रिपोर्ट्स क्या कहती हैं, सायरा जी की हालत फिलहाल अब कैसी है, ये जानकारियां हम आपको देंगे हमारी बेहद खास रिपोर्ट में। सुनिए जरा।
अपने दौर की मशहूर अभिनेत्री सायरा बानो बीते चार दिनों से सांस लेने में तकलीफ के चलते, ब्लड प्रेशर व शुगर लेवल बढ़ने के चलते मुंबई के हिंदुजा अस्पताल में भर्ती हैं। आई सी यू में है सायरा बानो, जहां उनका इलाज चल रहा है। फिलहाल जो जानकारी सामने आई है उसके आधार पर आपको बता दें, सतहत्तर साल की सायरा बानो के हार्ट के लेफ्ट वेंट्रिकुलर में अवरोध पैदा हो गया, जिसे अच्छी तरह से समझने और फिर उसके आधार पर आगे का इलाज करने के लिए डॉक्टर्स ने उनकी एंजियोग्राफी करने का फैसला किया। इस बारे में बात करते हुए सायरा बानो के परिवार के एक करीबी ने कहा DOCTORS को संदेह है कि सायरा बानो के हार्ट के लेफ्ट वेंट्रिकुलर में किसी तरह का एक अवरोध पैदा हो गया है। इसी का इलाज डॉक्टर निखिल गोखले ने किया है। उनकी एंजियोग्राफी का फैसला किया है, जिसके बाद साफ हो जाएगा कि किस तरह की समस्याएं हैं और आगे चलकर किस तरह से उनका इलाज करना है। सायरा बानो का इलाज कर रहे डॉक्टर नितिन गोखले से जब इस बारे में कुछ खास बातचीत की गई तो जो जानकारी मिली है, डॉक्टर गोखले और उनकी टीम सायरा बानो की एंजियोग्राफी को लेकर किसी तरह की जल्दबाजी में नहीं है। सायरा जी को एक दो दिन में अस्पताल से छुट्टी दे दी जाएगी, उसके बाद फिर से उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट किया जाएगा और तब उनकी एंजियोग्राफी की जाएगी। सायरा बानो के लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी को लेकर जो खबर आ रही है वो क्या है, चलिए आपको बताते हैं। इसका मतलब हृदय का मुख्य पंप कहलाई धमनी अपनी स्वाभाविक आकार से मोटी और बड़ी हो जाती है, जिससे शरीर के बाकी सभी पार्ट्स तक ब्लड का सर्कुलेशन प्रभावित होता है। अगर लेफ्ट वेंट्रिकल पर काम का ज़्यादा और एक्स्ट्रा दबाव पड़े तो इसी तरह की स्थिति उत्पन्न हो जाती है जैसी सायरा जी की हो गई है। आपको बता दें, सायरा बानो की खराब हालत को लेकर जैसे ही सोशल मीडिया पर खबरें आईं, फैंस ने उनके लिए दुआएं मांगना शुरू कर दिया। दिलीप साहब के निधन को अभी दो महीने भी नहीं हुए और सायरा बानो की बीमारी को लेकर आई खबर से फैंस काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए। आपको बता दें, फिलहाल सायरा बानो ठीक हैं। DOCTORS की ओर से स्टेटमेंट यही आया है कि फ़िलहाल सायरा बानो की हालत पहले से ठीक है। नितिन गोखले, जिनकी टीम सायरा जी का इलाज कर रही है, उसने इंटरव्यू में बताया सायरा बानो को सांस लेने में तकलीफ हो रही थी, उनका डायबिटिक लेवल यानी शुगर लेवल जो है वो बढ़ गया है। फिलहाल उनकी स्थिति नियंत्रण में है, लेकिन जल्द ही एंजियोग्राफी की जाएगी और इसे करना ज़रूरी है। पहले से सायरा बानो ठीक हैं, आई सी यू से बाहर फिलहाल नहीं आई हैं। सबसे ज़्यादा ज़रूरी फिलहाल सायरा बानो की डायबिटीज़ को कंट्रोल करना है। आपको बता दें, दिलीप साहब के निधन के बाद से ही सायरा बानो काफ़ी ज़्यादा तनाव में हैं। उनके DOCTORS और करीबियों का ये कहना था। अब DOCTORS ने जो ये बड़ा स्टेटमेंट दिया है कि पहले से सुधार है, आज रात तक उम्मीद है कि सायरा जी को नॉर्मल वार्ड में शिफ्ट कर दिया जाएगा।
उसके बाद उन्हें हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया जाएगा और जब वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाएंगी, कुछ वक्त बाद उन्हें दोबारा बुलाया जाएगा, तब उनकी एंजियोग्राफी की जाएगी। आपको बता दें, कुछ खास रिपोर्ट्स सायरा बानो के सामने नहीं आई हैं, लेकिन जो भी सामने आई हैं उसके बाद उनका डायबिटिक लेवल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कंट्रोल करना। करीब दो तीन दिन लगेंगे सायरा बानो को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने में। फ़िलहाल हम यही कामना करते हैं सायरा जी जल्द से जल्द ठीक हो जाएं, डिस्चार्ज होकर अपने घर लौटें। धर्मेंद्र और शाहरुख खान जैसे अभिनेता हैं बॉलीवुड के, जो लगातार सायरा जी की हालत को लेकर परिवार वालों से खबर ले रहे हैं, लगातार उनकी हालत को लेकर उनकी फैमिली वालों के टच में हैं।
तो देखा आपने, खबर जरूर आ रही है कि एक दो दिन बाद उन्हें डिस्चार्ज किया जाएगा और एक बार फिर से बाकी टेस्ट के लिए उन्हें दोबारा एडमिट किया जाएगा। आपको बता दें, हीमैन धर्मेंद्र और बॉलीवुड के किंग शाहरुख खान, ये दो लोग हैं जो लगातार सायरा बानो के टच में हैं, उनकी सेहत से जुड़ी जानकारी उनसे ले रहे हैं और इन सबके बीच में सायरा जी की हालत पर जो रीसेंट अपडेट आया था वो हमने आप तक पहुंचा दिया। नेक्स्ट नाइन परिवार की ओर से हम यही कामना करेंगे सायरा बानो जी जल्द से जल्द स्वस्थ हो, इन तमाम दिक्कतों से वो ऊपर उठें, अपने घर लौटें, क्योंकि फैंस उनके स्वस्थ होने का इंतजार कर रहे हैं। हेल्थ बुलेटिन में आज के लिए इतना ही। वक्त हो गया है आपसे विदा लेने का। फिर होगी आपसे मुलाकात। जुड़े रहिए हमारे साथ, रहिए अपडेटेड।